हेलो गाइज, वेलकम तो दे सिविल पॉइंट यूट्व प्लेटफर्म, दे सिविल पॉइंट की यूट्व प्लेटफर्म पर आपका हार्दी कम नेंदन है, तो इस वीडियो में पनाज एक नई सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, बिल्डिंग ड्राइंग के उन दोस्तों क तो उसके लिए मैंने ये सब्जेक्ट आज स्टार्ट किया हुए है, आज इसका अपन डेमो वीडियो देखेंगे, सलेबस डिसक्सन करेंगे, और कुछ आपको ड्राइंग्स दिखाऊंगा किस तरह से अपन ड्राइंग बना बना कर आपको मैं पढ़ाने वाला हूँ, ठी इसके कुछ डेमो वीडियो आपको यूटूब पर मिल जाएंगे, लेकिन जो सारा कॉर्स होग वो पेड कूर्स है, ठीक है, सारा कूर्स है, ये इसका पेड कूर्स है, आप इसको अभेल कर सकते हैं, उनली फॉर फाइव हंडड़ रूपीज में, इसको अप्टेटल पाच पूरा कॉर्स आप इसका लेख सकते हैं, ठीक है, क्वालिटी कैसे रहने वाली, आरने वाले एक दो दिन में आपको सारे डिमो वीडियो मिल जाएंगे, यूटूब में, आप वहां से देख सकते हैं, आज फिलहाल में क्या क्या पढ़ाने वाला हूं, कैसे पढ़ाने वाल ठीक है तो देखो दोस्त आप हो civil engineer है की नहीं civil engineering की field के अंदर सबसे पहले हैं क्या करते हैं माल लो एक land है ठीक है कोई एक जमीन है उसका सबसे पहले आपने survey कर लिया ठीक है अब कोई customer आपके पास आया है ठीक है एक मतलब बेसिक सी बात समझ लो दोस्त की जो building drawing subject है अगर आपने इसको अच्छे से सीख लिया तो आपकी direct income अगर आप कोई ज़ाब ना भी कर रहे हो तो आप यहां से direct income generate कर सकते हो है ना direct customer की requirement के हिजाब से उसकी घर कर डिजाइन बना करके एक direct income का आपका स्रोध बन सकता है अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ लिया तो especially इस subject के अंदर जो एक building planning वाला chapter है बहुत ही ज्यादा important और लोग उसी को skip कर देते हैं तो मैं उसको बहुत इच्छे से अपन बहुत ही गहराइस पढ़ने वाले हैं और मैं ऐसा बना पढ़ाऊंगा आपको कि आप किसी भी land को देखकर यह जमीन को देखकर एडिया देखक कर आप वहाँ पर एक अच्छा से अच्छा हाउस प्लान बना पाएंगे टू बेच के त्री बेच की जितने भी आपकी requirement होगी उसके हिसाब से किस तरह से रखना है क्या प्रिंसिपल से सारा कुछ अपन आने वाले lecture में सारा एक दब बिस्तार से गहराइस से डिसकस करेंग तो इसका जो सलाबस किता है आप देख सकते हो सबस्के पढ़ेंगे इस टेयर की ड्रैंग बनाएंगे इस से आपको कमरे के साइज देदिया उसके अंदर आपको एक सीडी बनानी है तो उसमें राइज किते होंगे ट्रेट किते होंगे उस एलेटर जो भी फिनोमीना है आन त्रस भी लगवग चार हैं त्रस मतलब देखो जो यह आप लोग पक्के घरों में जो छट डालते हैं उसको बोलते हैं रूप ठीक वो ट्रस नहीं है अपने छपपड सुना होगा च्छानी जो की स्लोप होती बीच में आप एक रिज लगाते हो फिर वास दोनों तरफ रिज यूजर की साब से उसकी भी ड्रेंग बनाएं कित्ती बड़े ड्राइंग क्या टैमेंसर होने चाहिए सारी चीज अपन इसके अंदर देखें कुछ स्टेंडर्स कुछ स्टेंडर्स माब बताऊंगा आपको कि यह इतना लेना है आपको जार रिटल रखना होगा बात आपन इसके अंदर पढ़ने वाले हैं छज़्या की साइज वेच यह सब अपन अंदर करेंगे इसके बाद बिल्डिंग प्लानिंग जो मुस्ट इंपोर्टन चेप्टर ठीकि यहां से मार्क्स तो आपको मिल जाएंगे लेकिन जो मुस्ट इंपोर्टन चेप्टर इसके बिल्डिंग प्लानिंग का ठीक है इसके अंदर सब्सक्राइब करने के वाले हैं कि अगर आपके पास कोई लेंड तो सबस्क्राइब पढ़ेंगे प्रिंस्पला प्लानिंग भी सिध्धान्त क्या क्या है है जैसे आपको एक दास्वाइं मालों आपको एक तीस भाई 30 फि सब्सक्राइब करना किधर से धूपारी सनलाइट के लिए कौन से सीडी कहां बनाओगे लेट बात कहां बनाओगे साइज क्या रखो गुन की यह सारा कुछ अपन प्रिंस्पला आप सिध्धान्त में पढ़ेंगे ठीक है काफी सारी चीजिए उनसके अंदर सब सिध्धान परसपेक्टी थिए परसपेक्टीव इसके अंदर पढ़ने वाले हैं जनेरली अपन टूपोइंट परसपेक्टीवी पढ़ों गेंगे ठीक है अगर आपको कोई जमीन दी हुई है तो उसके हिसाब से आप एक अच्छा साच्छा हाउस प्लान बना पाऊ है ना क्योंकि यार अगर इससे आगे हाँ एक चीज और अगर आप इसको अच्छा समझ लेता है तो बिल्दिंग ड्राइंग के अगर आपको फीलिंग आ जाती तो आने वाले सिविल इंजिनिए के जो अधर सब्जक्ट जैसे क्येशिक अगर आप से बीनिंग आती है तो आप क्यूंस प्रता है क्या पना घंप पास डीजाइन करनी है तो आपको USC वगएर में काफी ज़्यादे help मिलने वाली इस subject को पढ़ने के बाद दूसरी चीज की importance है कि आपको कम से कम घर कनक्सा बनाना तो आना ही चाहिए है कि नहीं मतलब आपसे बोल दिया कि डूबेच की बनबाओ तो आपको पता हुना जी कि इधर से आपको किचन रखना कि इधर से किस तरह के जमान आप किसमें और क्या अच्छी चीजे कर सकते हो है न तो उसमें थोड़ी से अपन कुछ आपका ही दिमाग लगा के सोचने कैसे है आपको thinking कैसे रखनी है इस सारी चीजें इसके अदर करेंगे बिल्ले राइंग के अंदर ही आपकोGMिक लो कोस्ट ऊसिंग करो कैसे बना सकते हो है कि नहीं मतलब जैसे में है इंजीनियर और घड़ तो सभ बनाती अब नहीं मिस्त्री मिस्त्री में वह बनाता है आप में और उसने करने मिस्त्री बना देपूरा फूरा घर को पैसे बचाने बचाने है तो पैसे बचाने तो आपको किस प्रकार से कहां पर बचा सकते हो और किस चीजों में कमी करके बचा यह सारा कुछ आपन प्लानिंग के अंदर डिसकस करेंगे, बहुत अराम से बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा, ठीक है, इसके बाद, यह तो होगी बात इसकी, अब मैं आपको कुछ डेमो के रूप में स्क्रीन सोर दिखाता हूँ, किस तरह द्राइंग, क्योंकि यह प्लानिंग वाला पढ़ लेंगे, लेकिन पेपर में आपको देना हुए, तो ड्राइंग आने वाली है, ड्राइंग आपको बनाना है, तो आप कौन साब किस प्रकार ड्राइंग बनाओगे, वह सारा कुछ तो मैं आपको बना कर दिखाँगा, कौन से पिंसिल कप कहां से सारा आपन डिस्कस करेंगे, बट अभी आपको मैं कुछ ड्राइंग दिखा रहा हूँ कि कैसे आपन बनाते हैं, ठीक है, चलो देखते हैं, ओक आइस तो आप स्क्रीन पर देख सकते हूँ है, और ऐसी ड्राइंग यह मेरी द्वाराई में लाग बगभभ जब मैं आपने इस ट्राइंग को बढ़ाता हूँ, तो उस टाइम पर ऐसी ड्राइंग है, यह आपको मैं जैसे बोर्ड आप देख सकते हूँ, यह बोर्ड रखा हूँ, यह बोर्ड रखा हूँ है, इसके बाद देखो यह डूर का है, सामने से, ओके, और यह एक बिल्डिंग की प्लानिं बनाने वाले हैं, और यह एक स्टेयर की इचुकी फोटो कलियर नहीं, इसलिए आपको ऐसे दिख रही है, और यह देखो, यह एक लिंटल छच्चा पूरा सहीत है, नीचे से उपर तक, और यह स्पाइरल स्टेयर का है, अब देख सकते हैं, आपको पताने वाल, आपको दि सेक्शन बने हुए, यह प्लानिंग है, ऐसे अपन प्लानिंग करते हैं, ठीक, लाइन प्लें दिया तो उसका बनाना था प्लान, आपको किंग पूश ट्रस है, क्लियर, ऐसे अपन इसको भी बना करके पढ़ेंगे, ऐसे सारी डैमेंशन बताऊं में, हने यह चुकी मैंने व rewarding, यह यह अजिए योध है, है यह ये फ्inação है, यह एक open nuvel stair है, टापर र में और यहां को जो gap होता है, यह यह नहीं बपादा ओट है, तो तो समझेंगे, इसको क्या कहे है, इनकी खाas हैतने सब कुछ, यह जएक है, देख सकती है आप, और यह देख सकते हो आप, इस लोफ ट्रस टिक ऐसे इसकी डाइमेंशन एक चुले नहीं करी हुई है बट मैं भी वीडियो पर करूँगा तो बना के दिखाऊंगा आपको ठीक है और यह आपका दूर ठीक दूर देख सकते हैं आप ऐसे अपन डॉर बनाते हैं यह पैनल एस वर यह ग्लैस्ट डॉर है ठीक अज़िए तो अब यह प्लान है क्लेर और यह इसका व्लेवेसन है ठीक है इसका आज़िवेसं है और निगृटर स्टेट फ्लाय और यह फूटिंग है और यह आपको कुईन पोस्टर से स्वारी किंग पोस्टर से अब यह सारे कुछ ट्राइंग से ठीक है अब यह आपको थोड़ा सा आसत लग गई होगी इसके अंदर कैसे आपको पढ़ाने वाला हूं तो हाँ एक चीज और इसके अंदर एक दो वीडियो मे कि यूटूब पर डालूंगा वो कल आजाएंगी और बाकी के लिए आपको कुछ दिन के आफर की बात करना हूं तो आपको 500 रुपीज में मिल जाएंगी और अगर आपको कुछ पर्चेस करना चाहते है तो आपको मेरे को कॉंटेक्ट कर सकते हूं 917941 74 लास्ट में 00 यह वाटसेप नमबर है ठीक है यह मेरा वाटसेप नमबर है इसमें आपको वाटसेप करना है ओके फिर बांकि मैं जो वीडियो लेक्चर प्रोवाइट करता हूँ वो आपको सेपरेट प्राइबेट ग्रूप्स में मिल जाते हैं ठीक है और सिविल्स रिल्टर आपको की सब्जेक्ट में प्रॉब्लम है तो अभी आप लेक्चर मेरे से ले सकते हो तो आपको कहीं पर भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी मेरी गैरंटी है ठीक है दोस्त तो और हां कुछ दोस्तों की थी कि एक्स्प्लेनेशन इंग्लिस में होगा हिंदी में होगा तो टार्म इंग्लिस के यूज़ करूंग जो कि इसी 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 तरीके से समझ में आपको अगर फील करना चाहिए सब्यक्त का मेरे इई मानने ठीक है तो मैं जैसे बढ़ाता हूं वहां भी टर्म जैसे रहते हैं इंजिनरिंग फिल्ड में वैसे यूज़ करेंगे ठीक है ब्रिक को ब्रिक ही बोलेंगे इट नहीं बोलेंगे बस इत्ता संतर ठीक है तो देख सकते तो आपे ड्राइंक्स ओके और लेक्चर में कल से अप्लोड कर दूँगा बागी आपके फिर आपके सारा प्रोसेस महीं बता दी जाएगी ओके चलो थैंकी सो मच मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ठीक है अपना ख्याल रखो भाई और वारस से बचे रहो घर पे रहो ऑन